नमस्कार इंडिया टीवी के चुनाव मंच पर एक बार फिर आप सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी जोशी कहत कबीर सुनो भई साधू जा मुख राम नहीं वा मुख धूल भरी भजोर भईया राम गोविंद हरी आप सोचेंगे मैं कबीर की वाणी के साथ अपने सकारिक्रम के शुरुवात क्यूं कर रही हूँ तो भईया उत्तर प्रदेश की राजनीती का एक रंग ये भी है कि यहाँ पर राम कृष्णो और परशुराम के नाम पर भी वोटों की सियासत बड़ी भारी है फिर चाहे वो भारती जनता पार्टी हो या फिर समाजवादी पार्टी तो आज इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ दो बेहत खास मंच पर मौझूद है और समाजवादी पार्टी के गड़ कनौच से डिम्पल यादफ को हराने वाले सानसफब महदाय सुब्रत पाठक जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका और सुमाजवादी पाठ जी की ओल से तेव तर्रार नेता अभी शेक मिश्रा हमारे साथ मौजूद है मचपर तो सर्ट सबसे पहले भारती जनता पाठी से ही इस बात की इस चर्चा की शुरुबात कर डी जाए राम गोविंद हरी राम परशुराम और कृष्ण के नाम पर वोट मांगे जाएंगे देखिए राम और परसुराम और या भगवान कृष्ण हम लोग पहले तो किसी को अलग से देखते नहीं भगवान है भगवान की ना तो कोई जाती होती है ना किसी प्रकार से उनको जाती में हम बाट सकते हैं और रही बात राम की, तो राम का मंदिर यहां के उपर बना या बनने जा रहा है, जिस प्रकार से हम सब लोग देख रहे हैं, आने वाले दिनों में भब राम का मंदिर हमारे सब के सामने होगा, और ये मंदिर क्यों नहीं बनना चाहिए, इस देश के पूरवज भगवान स्र खाया जाता है, लामायल हमारे घर की संस्क्रति, बनाने के उपर सवाल थोड़ी ना है, मंदिर बन रहा है, इसके नाम पर जनता से वोट मांगने पर सवाल, नहीं क्यों नहीं, भाई एक बात बताईए, जब जो काम हमने किया, यही समाजवादी पार्टी, अन्यवदलों क लोग कहा करते थे, कि मंदिर महीं बनाएंगे, लेकिन तारीख नहीं बताएंगे, इस मंदिर के लिए अंदोलन हमने किया, इस मंदिर के लिए सबसे बढ़ी लडाई भारती जनता पार्टी ने लड़ी, और आज यह मंदिर हमारे ही कारकाल में, जब उत्तर प्रदेश में भी हमारी सरकार है, दिली में भी हमारी सरकार है, उस समय पर जब मंदिर बनने जा रहा है, देश के प्रधान मंत्री उस मंदिर का सिलान नियास कर रहे हैं, तो निश्य तरूप से क्या ही हमारी जो खूबियों में, जो हमारे लोगों के जो काम है, उसमें यह बड़ा काम है लीजे ये राम के नाम के भी है राम के काम के भी है इफले राम के नाम पर वोट क्यू ना मांगे बताईए अभी शेख जी देखे प्रभु श्री राम सभी के हैं कोई ये कहे कि मेरे हैं ये मेरे ज्यादा हैं तो उससे बिलकुल सक्त एतराज है मुझे को प्रभुश्री राम जतने मेरे हैं उत्ते कभी मैं कह सकता हूँ इनके नहीं हो सकते या इनके किसी और के नहीं हो सकते यही बात है मेरे लिए भी कह सकते तो भगवान श्री राम के नाम पे भगवान श्री परशुराम के नाम पे प्रभूश्री कृष्ण के नाम पे मुझे नहीं लगता है इसमें कोई भेदवाओ है कोई चर्चा है भगवान विश्णू के अवतार है और निश्यत रूप से जिस तरीके से ये बात सच है कि इन्हों ने भगवान परशुराम का अपमान किया ये बात सच है आज मैं नहीं कह रहा है पुरा उत्रप्रदेश कह रहा है उसका मैं आप को दारन देता हूँ आज आप खड़े हैं मेरे साथ आप इनसे पूछ लीजिए ये भगवान परशुराम को भगवान मानते हैं कि नहीं मानते हैं भगवान श्री विष्णू के छठे हवतार मानते के नहीं मानते हैं मानी सांसे जवाब दे दे तो मैं आगे बात को हूँ मानते हैं नहीं मानते हैं ने देखे हम भगवान परशुराम को भगवान ही मानते हैं उनको महापुरुष नहीं मानते हैं भगमान हैं। आप देखें, मैंने इंजाप नहीं लगाया। अब देखें, रिव लोग सामने बैठे हुए है, जनता भी सुन रही है। बैए लाइड स्थी मिंग भी और यह आप बताईए वो तो कह रहे हैं कि महापुरुष नियुकर । महापुरुषक कीala हैं। कि जाती इनको पता तह में क्या कहने जा रहा हूं इसलिए उसकी अब चोरी पकड़ी गई पूरा उत्तपेश पूछ रहा है तो कहीं ने कहीं ने उसका पहली जवाब दे दिया मैंने बात कहीं ही नहीं लेकिन जवाब दे दिया तो मैं आज पूरे देश के सामने इंडिया ट प्रभुष्री राम इस देश के जो सबके पूरवज है लेकिन उसके बाद 2007 में दिल्ली की सरकार सुप्रिम कोर्ट में हलफ नामा देती है कि भगवान राम कोरी कलपना है रामाल कोरा उपर नियास है उस दिल्ली की सरकार में समर्थन किसका था उत्तर प्रदेश की प्रद्वाधी पर्टी का भी था तो ये सब क्या है आप राम को मानते ही नहीं हो राम भक्तों के उपर आप गोली चलवा देते हो और उसके बाद आज आप पहते हो कि राम हमारे हैं तो निश्ची तरुप से यह सब नहीं जलेगा यह आपका दोहरा चरितर जो है ना यह स परसंट दे देंगे नहीं हम साथ परसंट दे देंगे और उसके बाद लगा के टोपी सारे के सारे पहुंच जाते थे कोई मजार पे जाता था मुख्मंतरी आवास पर रोजा कराये जाते थे लेकिन आज टोपी वाला भी कोई बगल में अगर ख़़ा हो जाए तो उसकी ट रिवरतर नगर आया है तो क्यों आया है इसलिए आया है यह राम को स्विकार करने लगे हैं यह राम को स्विकार करेंगे भगवान कश्न इनके सपने में आने लगे हैं थोड़े दिन बाद भगवान राम भी आएंगे जो कहेंगे तुमने राम वक्तों के ओपर गोली चला आने वाले आज राम का नाम ले रही हैं वारोप लगा रहे हैं कि मौकापर रिफ्तराजनीती है फ्रेरा मियाद आ रहे हैं जो इन्हों ने कहा 2017 कि हम लोगों ने जातियों की बात करते थे आज नहीं कर रहे हैं ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे है उसका कारण है कि आज जातियों की लड़ाई और धर्म की लड़ाई कराने की पूरी ठेकेदारी बहादी जिन्ता पार्टी ने अपने उपर ले लिए लेकिन मिश्रा जी तो मैं एक कांटर पूरा बोलिएगा एक कांटर पूरा दीजे मैं और आप पहस करने लगेंगे ने बहस की बात ही नहीं लेकिन जाति के राजनिती मानिय ग्रेमेंट्री कर रहे हैं जब उन्होंने जाट लोगों को जाट के नाम पे कल बुलाया सोनी लेकिन मुझे सवाल पूछने का आप मौका नहीं देंग यह तो गलत बात है लागा जवाब को सुनिए जंता सामने बैठी है आप पूरा तेह करेगी इंडिया टीवी ने किसको कितना जवाब दिया उसके बेसे पे इंडिया टीवी के रिक्रगनेशन में और रैंकिंग्स भी चलेंगी तो आप मुझको सुनने ये अब आपने सवाल पूछा है अब शेख मुश्रा गुला है दोनों बातों का जितने ये पहले मैं जो बूर रहा हुँ उसका जवाब सुनिए उसके बाद आप जो कहेंगी उसका भी दूँगा इन्हों ने जो बात कही मैं बिलकुल स कभी open offer ने दिया कि तुम हमारे पास आजाो आज है से खौश ट्रेडिन की की नीव रखने की कोशिच कर रहे है आज ही सिर तोडने की कोशिच करْ रहे है आज ही से offer देरे हैं चुनाओं के बाद जो होगा कोई बात नहीं तुम तब हमारे पास आ जाना आप इन्होंने गल् कोट आ गई है आई बी की और बाकि इंटेलिजिंस एजिंसी की कि उत्तर प्रेश का चुनाओं हारने जा रहे हैं आपने मुझे खुशी है आपने जो पीछे अपना बैगराउंड बनाया मैंने देखा इसको आते ही बहुत खुशी है देख करके काशिस में से एक काम पूरा क प्रतिमा आपने लगा रखी हैं यहां कि पांच साल से गोशना है बनाने की पांच साल से बनाएं इन्होंने और मैं आपको कह रहा हूँ मैं आज नहीं जिस दिन सुप्रीम कोड का जज्जमेंट आये था प्रभु शिराम के मंदर का उस दिन मैंने कहा था ये बनाएंगे नहीं इने बनाना होगा तो 2014 से बनाएंगे क्योंकि ता पालिमंट को चुनाऊओ आएगा तह तहुरानी प्रधानमांती है अपने चुनाऊव से पहले बनाएंगे उट्त वरह सच नहीं बनेगा नहीं एक सास में वो बोल गए, आप ही किसा योगी है ना, कौन नहीं कर रहा है जाती की राजनीती? नहीं उन्होंने किस कॉंटेक्स में क्या का है तो मुझको नहीं पता मैं उसमें नहीं था आपके हॉल में ना मैंने टीवी देखा कि उसमें क्या चल रहा था लेकिन जहां जातियों के राजनीती के आप सवाल पूछ नहीं अगर उन्होंने जातियां गिनाई तो ये देश की सच्चा ही है आपने आज नहीं मिनाशी जी मैं भी इससे खुबसुरत मुस्कुरा कर दिखा सकता हूँ सवाल यह है सवाल मैं आपका जवाब दे रहा हूँ आपने आज प्रकार्म रखा किस पर रखा ब्रामन राजनीती पर आपने बुलाया किसको बुलाया मानी सुबरत पाठक को और प्रफसर अभशेक मिश्रा को क्यों बुलाया मैं कहूं आप जाती की राजनीती कर रही है मैं कहूं इंडिय टीवी जाती की राजनीत कर रहा है आप मुस्लमानों के उपर भी जवाब देंगे, आप ब्रह्मनों पर भी जवाब देंगे, हम मुद्धों की भी राजनीती करने हैं, अभी मैंने जितनी जातियों का नाम लिया, क्या उसमें मैंने ब्रह्मन जाद गिनाई, आप आप देखे, काउंटर क्वेश्चन के लिए अगर मैं पाठक साथ से भी जवाब दूँगी, तो मैं दंगाईयों पर भी पूछूंगी, मैं मंदिर पर भी पूछूंगी, मैं मस्विद पर भी पूछूंगी, आप पाठक, आप मिश्रा और जोशी ढूंडेंगे, तो तो फिर ये चर्चा बहुत लंबी चल सकती है, अब सवाल ये है कि वो की कह रहे हैं कि ये जो तस्वीर भी लगी है, यहाँ पर राम जी की मूर्ती अब तब लगेगी, जब दोहसार चौबिस का चुनाफ आएगा, अब इनको तो बोला ना, इनको तो राजिनीत करनी है, जीवन बर करते रहेंगे, ये राम भक्तों के ओ आज भगवान करशनिन के सपनों में आ रहे हैं, तो कुल मिलाकर ये परिवर्तन है, और धीरे धीरे आएगा, रही बात मंदिर बनना वहाँ के ओपर कोई छोटी मठिया नहीं बनने जा रही है, एक भव्यस्तिराम का मंदिर है, वो 500 साल बाद बनने जा रहा है, कितने पर लोगों ने अपनी आस्था के साथ में दिया है, उसके बाद जब पहुता आया, उसके बाद वहाँ काम सुरू हुआ, काम सुरू हुआ, आज काम कहां पहुँच गया है, हमें लगता है, अविसे एक जी को वहाँ जाना चाहिए, और जाके देखना चाहिए, भगवान राम के दरसंद करना चाहिए, थोड़ा सद्वुद्ध ही आएगी इन लोगों के, जिसकी आवज सकता भी समाजवादी पार्टी के लिए बहुत अभी है, ने पाथक साथ, सवाल मैं फिर वापिस मुद्धे पढ़ लेकर आती हूँ, कि राम के नाम पर आस्था पाथक साह तो हम ये मारी उपलब्दी है, इसको क्यों नहीं कहेंगे हम, जनता के बीच में कहेंगे, जनता वोट करती है, जनता ने उस आंदोलन में भागेदारी किये, जनता के हजजारों लोग उसमें उस आंदोलन में उन्होंने अपने प्रान तक दे दिये हैं, तो आज हम राम मं के लिए कारिक्रम करने के सारे मंदिरों कर और व फिक्त्राइब हैं य लूमन्हें और और इख गर ग दिए घ्रप्रजिश में एक लिगपाल का विडियो डाल दिया था जिस्पर उनोने per और जब पता चला तो यह पता लगा कि भारती जन्ता पार्टी की पांग साल की सरकार में एख थी लिकपाल बरती नहीं हुआ वह अवह पोजया भुड़ पार्फीत की लिए लेऊ- कोवेड एक दम फीक पे था चरम सीमा पे दुनिया में लॉकडाउन था देश में भी कुछ लोग खड़े हुए टीवे पहचानक लॉकडाउन लगा दिया गया उस समय भी एक ट्वीट आया था कि एक दिन में उत्तर प्रदेश की सरकार रिकॉर्ड बनाने जा रही है सवा कर किसको कौन सा बजेट दिया गया कौन सा अपॉइंटमेंट लेटे जा उस दिन मुख्यमंती जिने कारिकरम किया बाकाइदा जिसमें सब ने कवर किया था सिफ आपने ने सब ने कवर किया और उसमें कोई अपॉइंटमेंट लेटे जा रही नहीं हुआ कोई बजेट नहीं दिया गया, किसी को पेंशन नहीं मिली, किसी को उसका एक रुपया नहीं मिला, आज तक किसी के अकाउट में एक रुपया उस गोशना का नहीं गिया, जो सवा करोर नौकरियां एक दिन में दी गई थी, और आज जब पूछते हैं कितनी नौकरियां तो कभी कहते हैं, तीन ल जिस दिन यह गिना देंगे, सवा करोर इन्होंने इनको यहाँ यहाँ दी, तो इस दिन इनको समझ में आ जाएगा, कि समाजवादी की अपने आप जाद आ है, यह गिना नहीं पाएंगे, आप इनसे पुछे नहीं सवाल, चैलेंज है मेरा, तो पर अब आप सुनना चाहती है और आप मौका देंगी तो आपक是啊 इंडिया टीव पे हम लोग को मौका मिलता नहीं है. आप लोगों के सामने मैं फिर पूछने हicem ऐग송पी शेग जी अचा रेटा नोविछ लेकर आने गांडेकर आईा है इन्होंने नौकरियां दी थी तो नौक्रिया अगर मिली है तो economic growth होई होगी, economic development हुआ होगा, prosperity आई होगी, GSDP बढ़ा होगा, GDP बढ़ा होगा, लोगों का gross capital formation है वो बढ़ा होगा, उन सबका data है मेरे पास, अगर आप इजाज़त दे तो मैं दे दू, अगर उत्तर प्रेश आप चाहते हो, इन मुद्दों अभी शेख जी, मैं सामने यहां पर खड़ी हुए हूँ, सवाल भी आप से पूछ रही हूँ, जवाब देने का पूरा मौका भी दे रही हूँ, लेकिन अगर आप खड़े ख़़ें, आप अगर बाल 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 तंस कर सेंगे, तो मैं भी बहुत अच्छे तंस कर सकती अखलेश यादव जी के ओर से उन्होंने का थ्रीपी, प्रान घातक ये जो थ्रीपी की फरकार है, पाखंड, प्रतार्ना, प्रान घातक, बाबा जी पैदल भी हैं और बेदल भी है, देखिए अखलेश जी तो जिस समय से लगता है कुरसी से गए हैं, वो बुरी तरीके से फ्रस्टेसन में हैं, उनको लगता है कि इस कुरसी पे उनका ही अधिकार है, दूसरा कोई आ नहीं सकता, और फिर उस कुरसी पे एक बिल्कुल साधारान आदमी, एक संत आकर उस कुरसी पर बैट गया, तो उनको मुझे लगता है बहुत बुरा लगा, और जिस प्रकार की प्रान घातक बात करने प्रान घातक सरकार किसकी थी, किसने सरकार में माफियाओं को संरचन दिया जाता था, किसकी सरकार में माफिया बिधायकों तक की हत्या करा देते थे, क्या क्रश्नानंद राय की हत्या भूली जा सकती है, एक ही दिन में 300 से भी अधिक गोलिया मार कर उसके हत्या हुई और चोटी काट कर मुक्तार अंसारी को दिखाने भेजी गई कि हाथ वही मरे हैं राजू पाल प्रयाक की सलकों के ऊपर दोड़ा दोड़ा कर वह व्यक्ति इसलिए मार दिया जाता है कि वह अतीक अहमत के भाई के खिलाप चुनाव लड़ता है आखिर इतन कि 50,000 रुपए की लूट के लिए भी कट्टा निकाल कर गोली मार कर चला जाता था ढूना नहीं जाता था इसलिए कि वह फोन पहुंच जाता था किसी बले नेता का पस्चिम में पस्चिम में रात में रोडे बंद कर दी जाती थी कानवाई चालू हो जाती थी कि 10-20 गारि दी खाता उस समय संधचन प्राप्त था यह प्रानगहा तक था जिसके लिए उत्तर प्रदेश में विदा किया जब भी कामरियों की यात्रा निकलती थी ओँ हर-र बंद कर जाते थे तो उनके उपर पथर बढ़ता जाते थे कोई साल ऐसा नहीं जाता होगा जिसमें कामरिय कि हत्याना होती हो दुर्गा विसर्जन की यात्रा जा रही थी हमारे कन्योज में गोली चला कर एक सरदालू उसमें मार दिया गया था हमारी यात्राएं तक रोकी जाती थी मंदिर को लाउड स्पीकर नहीं बजेगा उतरबा दिया जाता था क्योंकि समय अजानका हो गया है तो इस प्रकार के जिनके मंद में भेदवाव रहा हो जिन्होंने दंगाईयों को संदच्छत किया हो जो माफियां को संदच्छत पाल पोस्ट कर जिन्होंने बढ़ा कर दिया हो वो कह रहे है प्राण घातक योगी को जिसने इन माफियां के ऊपर बुल्डोजर चला दिया योगी आधितनाजी ने किया उन्होंने कहा चोला समाजवादी प्लस सोच दंगावादी प्लस अपने परिवारवादी is equals to तमंचावादी जी अभी अब आप जवाब मांगरी जी जी अभी जो उन्होंने कहा माफिया वाले सवाल पूछा मैं अभी आपने भी चलाया था और बाकी बहुत साई चानल से चलाया अभी उत्तर प्रदेश का एक वांटेड माफिया जो कि एक पर्टिकुलर अफिरिटी के लोगों का सरक्षन प्राप्त है और बाइचांस हो सकता है कोइंसिडेंस हो मैं नहीं कहा रहा कि फ्लैंड है मैं नहीं कहा रहा इस वजे से है हो सकता है सर्फ इत्तेफाक हो कि वो भी उसी कम्यूटी से आता है जिस कम्यूटी से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी जाते है अभी पूरे उत्तर प्रदेश ने पूरे देश ने देखा कि जिसके सर पर ही नाम है वो क्रिकेट खेल रहा था ओपनली बल्ला चौका छका मार रहा है पुलिस वाले खड़े हैं पीछे ताली विजा रहे हैं सेफटी सेक्योर्टी पूरी दी हुई है और कोई कारवाई ने सब ने चलाया हम लोगों ने शिकायत तक की कोई कारवाई हुई क्या जवाब है उसका चुप़ी कोई जवाब ने दंगे की इनोंने बात कही मैं इनका ध्यान आकशित करना चाहूंगा हिंदुस्तान की सरकार में एक विभाग है ग्रह मंत्राले उस ग्रह मंत्राले में एक इंस्ट्यूशन है नाशनल क्राइम रिकॉर्ज ब्यूरो ने भी डेटा दिया है जिसमें जिसके ग्रह मंत्री कोई है मुझे बताने ज़रूरत नी पूरे देश को पता है ग्रह मंत्री जी के विभाग से जो डेटा आया है उसमें दंगों की संख्या भारती जनता पार्टी की सरकार में कई गुना ज्यादा है उत्तर प्रदेश में समाजवादी सरकार के मुकाबले आप आकड़े लाएं है ना इससी पर आप एंसे आलबी के डेटा अभी कहें तुम्हें खूल के देता हूं मैं इसमें नियरमात एकनोमिक परफॉर्मस के डेटा हुआ है आप कहेंगे तुम्हें आपको बेज़ दूगा पाकि मानि सांसे जी को पता होगा 100% पार्लिमेंट अगर दंगा इनके समय पर हुआ सारानपूर में दंगा इनके समय पर हुआ मतुरा में दंगा इनके समय पर हुआ बारती इंता पार्टिक समय पर अगर दंगा हुआ तो टीवी दिखाती अखबार दिखाता किसी ने दिखाया अरे दंगा होगा तब तो दिखाएंगे अब मुझा पर नगर का मुद्धा बार बार उठाया जाता है कैराना का पलाया बार बार उठाया जाता है ने लेकिन मुद्धा था ना बिल्कुल था मैं सहमे तो आपकी बार बार उठा रहे हैं मैं इनको याद दिलाना चाहूँगा आप से जादा दूर नहीं लगना उसे मुझे लगता साथ किलोमेटर की दूरी पर उननाओ है उननाओ से एक विधायक जी जो कि आज तो जेल में है सुप्रीम कोट के आदेश के बाल वो मान्य मुख्वंत्री जी से मिलने पहुँच गए थे ये दिखाने के लिए कि किसी में अगर हिम्मत हो तो मुझे को छू के दिखा दो बाती जन्ता पार्टी के मुख्वंत्री से मिले भी चाय भी किचवाई फूटो भी किचवाई उसके बाद मुस्कुराते हुए टेहलते हुए इससपी के हाँ गए उसमें कमिशनर सिस्टम नहीं लागू था कि साब अगर मैंने को गलती कियो तो मुझे अरेस्ट कर लो इससपी नहीं का ने नी साब आपको कैसे अरेस्ट कर सकता है आपको मुख्वंत्री जी चाय पिला कर बेढ़ा है आप बाइसद घर जाएए जब कोट में मामला चला तब उनकी अरेस्ट हुई इन फाक्ट सीबी आई ने ओन रिकॉर्ड आपको बता रहा हूँ सेंट्रल ब्यूर अफ इन्वेस्टिगेशन ने जो कि स्वैम सीधे मानी प्रधान मंत्री जी के अधीन संस्ता है गरेमंती जी के दिन भी ने वो संस्ता उसने लिखित में कारवाई की सिफारिश की थी उस समय उननाओ की जो सेस्पी थी उनके खिलाफ तीन अफसरों के लिखित में आई पेस अफसरों की सीबी आई ने लेकिन हथीकत तो है कि वो जेल में है उसके बाद जब कोर्ट में प्रकंट चला, कोर्ट ने आदेश किया, वो SSP हटाया गया, दूसरा SSP पोश्ट वा, तब उनके अरेस्ट है, इस पर मैं जवाब लूँगे, सुरत पाठक जी का लेकिन, लेकिन सुनिये न, आज नाहिद हसन के सुमर्थक भी तो वही कर रहे हैं या नाहिद हसन के जितने बयान हम देखते हैं, क्या ये स्वफ्ट लोक तंत्र की कोई परिभाशा हो सकती है, कि हिंदू की दुकान से समान मत खरीदना भले तुम्हें एक किलो मीटर, दो किलो मीटर जो जाना पड़े, बिल्कुल नहीं हो सकते, नाहिद हसन ये बोलते हैं और उनके समर्थक की कहते हैं, को टिकेट नहीं दिया, तो हम भी तुम्हें शामली में बताएंगे, पुके, आप समर्थक लोगे, वो तुम्हें जो नहीं हिजे का कहना था, उसमे उनका कहना था मेरा पुराना वीडियो बॉक्टर करके चला रहे हैं, उन्होंने यल्जाम किसी एक विशेश पार्टी पे लगाया है उत्तर प्रदेश में मैं उसमें नहीं जा रहा है अगर ऐसा कहा है तो बिलकुल उत्तर प्रदेश का सौहाध बिगाड़ने का काम जो करेगा हिंदु मुसल्मान का सिक इसाई पार्सी जैन जितने घर्म जाते हो के नाम लिए जा सकते है उनका सौहाध बिगाड़ने का काम कोई करेगा तो समाजवाधी पार्टी उस सो पार्टी द्वाहर करेगे तो यह तो कह रहे है कि नाहीद हसन का डॉक्टरट वीडियो है ने उन्होंने ऐसा कहा है पुराना वीडियो था, जिसको आज इचला रहे है, और यह डॉक्टर्ड है देखे जिसको गुंड़े माफियाओं को जो सन्रचन देता हो वहाँ के हिंदूओं को पलाइन करने के लिए मजबूर करता हो वह नाईद असन ने इस तरीके की बात कहिए यह वहाँ की जनता जानती है मैं उसके उपर नहीं जाओंगा लेकिन अभी जो यह कहरे से जिस तरीके से कुल्दीब सेंगर जो विधायक थे उननाओ से उननाओ से विधायक से किसकी सरकार में जेल गए हमारी सरकार में जेल गए लेकिन इनकी सरकार में बलतकार का आरोप उस समय के मंतरी प्रजापती के उपर लगा था और आखरी तक चुनाओ चलता रहा, उसको जेल नहीं बेजा गया, उसको पकड़ा नहीं गया, जब हमारी सरकार आई तब वो जेल में गए हैं, यहाई इनका चरितर है, यह दोहरे चरितर वाले लोग हैं, इनके दिखाने के दात अलग हैं, और वो जनता देख रही है, और न हमारे हैं साधू की जाती नहीं पूछी जाती, यदि साधू की जात पूछी जाती होती, तो बालमिक की लिखी हुई रामायल हमारे घर में कभी नहीं पूछी जाती, लेकिन उसके बाबजूद भी, आज यह संत की एक जाती बता रहे हैं, और वो है संत, जिस उसको नाम प आज भी लोग जानते हैं जिसकी सगी बहन मंदिर में पतल मेचने का काम करती है जो खुद 500 रुपए के कपड़े पूरे सरीर पर जिसके नहीं होंगे प्लास्टिक की चपल पहनता है वहाँ उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री है और उसकी यहाद जाती बताते हैं तो निश्ची तुरूप से इनकी किस्मांसिक्ता के लोग है यह तो बसकते हैं मैंने मुख्यमंत्री जी की जाचपे कमेंट नहीं किया था आप याद कर ले मेरा बयान इस पर चलतने नहीं नहीं किया था मैंने यह का था हो सकता है coincidence हो हो सकता है कारण हो मुझे नहीं पता लेकिन यह सचा ही है जो पूरे उत्तर प्रदेश ने देखी मैंने सिर्फ इत्ता कहा था फिर वही बात आ गई चोर की दाड़ी में तिनका मैंने कहा ही नहीं था मैंने यह नहीं कहा कि मुख्यमंतिजी उनको बचा रहे है आप निकार निकालो लो आपकी टीवी चानल पर आप लोगों ने दाली रखाना भी बंद कर दिया है मारे डर के अच्छा लिकिन एक बात तो है एक बात तो है आप 30-35 साल की राजनीती में कभी समाजवादी पार्टी को परशुराम जी का फर्फा उठाने के आविशक्ता नहीं पड़ी थी कभी तिलक लगाने के आविशक्ता नहीं पड़ी थी आप देखें ब्राह्मन ब्राह्मन वाली बात कही तो आप खुल के बोल दीजे हमें नहीं चाहिए 12% ब्राह्मनों का बोत मुझे खुशी है मिनाक्षी जी के आपने सवाल उठाया भगवान परिश्राम का पहला मंदर जिसका मैंने पूजा स्थापना की वो ठाकुर गंड में किया था जब मैं मंत्री था 2012 में उसके बाद फैजुला गंड में मंदर की स्थापना की वहाँ मैं स्वेम पूजन के लिए गया था 2011 की बात कर रहा हूँ तो कोई अगर ये कह रहा है हाँ ये जो गोशना आई जब मैंने कहा कि भगवान परिशुराम का सम्मान अगर भारती जंता पार्टी करना नहीं जानती तो अभिशेक मिश्रा करेंगे और इसका राजनीते से कोई लेना देना नहीं मैं आज आप से कह रहा हूँ मैंने गोशना की कि भगवान परिशुराम की दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमा लगाऊंगा सबसे बड़ी 108 पिट की ब्रॉंज की लगाऊंगा जो की 24-5,000 साल चलेगी जब मेरी आपके 50-100 पीडिया नहीं बचेंगी यहां तब भी उप्रतिमा रहेगी वो मैंने तब किया जब इनके मुख्वंती ने भगवान परिशुराम का अपमान किया अब भारती जंटा पार्टी में इतने विधायक, इतने सांसर, इतने मंत्री देश की सरकार में मंत्री इस नाम पे और भी खईपदों पे हैं उन्वें से किसी की हिमत नी हुई जो भगवान परिशुराम के खिलाब जाकर के उस बात पे कह सके मुख्वंती जी से कि मुख्वंती जी गल्ती की इसको ठीक कर लीज़े मैं ये कह रहे हूँ कि आपके आपके पूछा रहा है आपके क्यों नहीं कहा है तूटका गिर जाए अब बताईए अब मैं जवाब दे दूँ जब वो मुख्यमंतरी थे तब उन्होंने मुख्यमंतरी रहते हुए बजरंग बली की 108 पिट की प्रतिमा अपने गाउं में लगाई अपने जिले में लगाई मुख्यमंतरी रहते हुए जब वो मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री रहते हुए प्रभूशी कृष्री की प्रतिमा लगाई, उसका चक्र लगाया, आज भी स्तापित है, दोनों प्रतिमाई, आप अगर अभी बेजने किसी को, आपका तो बहुत बड़ा नेटवर्क है, बहुत बड़ा चानल है, अ मैं व्रत नहीं रखता, या मेरी माँ निर्जल व्रत नहीं रखती, या मेरी पतनी निर्जल व्रत नहीं रखती, लेकिन निर्जल व्रत रख करके उसके फोटो हम नहीं डालते, ये बाद सचे, हम लोग भगवान की पूजा करते हैं, फोटो नहीं डालते बाद सचे, अप तो नहीं गए अपने लिए पैसे निकालने मां को क्यों भेज़ दिया कि आपको पूजा करते नहीं है उसको दिखाते भी हैं फिर उसका प्रसार प्रचार करते हैं फिर उसके नाम पर वोट मांगते हैं लेकिन मैं आपका थोड़ा सा एक मिनट और आपका लेकर मैं उनके पा जो सुप्रीम कोट में वो भी प्रक्षण है क्योंकि सब्जुडिस मैटर है इसलिए अब ये तो कुछ भी कह देते हैं कि हमने बनाया है इन्होंने क्या बनाया ये कि पार्लेमेंट की आक्सा बना दिया मंदर आप समर्थन करोई सुप्रीम कोट में उसका पूछ रहा है आप उस मंदर में दस माच को बनने जा रही है आपको तुरंत उसके सामने नतीजा आजाएगा इसके जवाब इनको हम शब्दों से नहीं देंगे अपने कर्म से देंगे अपने कर्म से देंगे आपने सवाल पूछा कि आप जितना पूजा पाथ नहीं करते हैं इसका आपको जवाब देना है भूल मच जाएगा लेकिन वो जो आप पूछ रहे हैं उसका भी तो बताएगा पक्ष में खड़े होंगे नहीं करते हantry नहीं लगा झाल लगा लगा है यह नहीं लगाते थे अब तक चोपी लगाते थे यह फे इसको जिसको राजनित लगती हो तो लगती ही रहे उनको तो राजनित करते हैं बावा विस्वनात के मंदिर में भी जाते हैं भगवान सीराम के मंदिर में भी जाके पूजन करके सिलान नयास करते हैं अब इसको जिसको राजनीत लगती हो तो लगती रहे उनको तो राजनीत लगेगी जो टोपी लगा कर टोपी पहना दिया करते थे लेकिन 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 कोई जातिधरम की लड़ाई नहीं है यह निश्चित रूप से देश राष्टरवादी और राष्ट विरोधी लोगों की लड़ाई है यह 20 परसेंट लोग जो भारत पकिस्तान कैदी मैच होता है तो पकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं पकिस्तान का जो पठाके चलाते हैं जीटने पर धekो उन्से हमारी लडाई है हमारी वह लडाईजो आतंकबाद का हिंदुस्तान में समर्थन करते हैं वह उस बीस फरसंट लोगों में है और निस्चितरुप से ऐसे लोग जो हिंदुस्तान में जन्मे हैं लेकि पाकिस्तान की गाते हैं वो 20% लोगों में हैं उनका जो समर्थन करते हैं वो 20% लोगों में हैं निस्चित रुपते हैं हमारे ही देश में तमाम लोग आप देखा भी जब पाकिस्तान इंडिया का जब महच हुआ था उसके बाद जब इंडिया महच हारी थी तो यहां के उपर कितने पठाके तरे तो लोगों ने ने देखा दाए पाकिस्तान का क्या काम है पाकिस्तान का क्या काम है अब हम क्या जाना है अखलेश जी पाकिस्तान को लेकर आए कि पाकिस्तान हमारा राजनेतिक दुस्मन है अब उनको चीन असली दुस्मन लगा पाकिस सो सो किलो मीटर तक उनको पैदल चलाया गया था किस प्रकार से उनके उपर अत्याचार वहां के उपर बटवारे के समय पर हुए और उसके बाद वहां के उपर आतंकवादी आता था हिंदुस्तान में फिदाइन हमला करता था कितने लोगों को मारता था हमारे मंदिरों में ह हमला होते थे चाहे वो संकट मोचन मंदिर के उपर रातंकवादी हमला हो चाहे रगुनात मंदिर के उपर हमला हुआ कभी हमने सुना किसी मजार्प पर हमला हुआ हो किसी मस्जिद में हमला हुआ हो चीक है आप आपका कहने का मतलब यह है कि पाकिस्तान को लाने वाले अखिल प्रिमों का साथ उन्हें मिले क्योंकि असदुदीन ओवैसी में मैदान में है बहुजन समाज पार्टी भी है कि कहीं उनका समी करन हा भी ना हो जाए और आपको मुस्लिम वोट कट ना जाए मैं आज आपके मंच से पूरे देश से कहना चाहूंगा पूरे उत्तर प्रदेश से कहना चाहूंगा कि इससे दुर्भाग एका दिन हिंदुस्तान की संस्कृती में हिंदुस्तान की राजनीती में नहीं हो सकता जहां एक मुख्यमंत्री सीधे सीधे 80 और 20 की बात करता हूँ मैं आपसे कहता हूँ जो आपने सवाल पूछा उसका जवाब दे रहा हूँ अपनी पार्टी के पक्ष में दे रहा हूँ कि अगर कोई आदमी ये कहता हो कि समाजवादी पार्टी किसी S.A. का साथ देने को तयार है और समाजवादी पार्टी S.C.B.S. की चर्चा करेगी S.C. 85, 15 की करेगी मैं आपसे कहता हूँ हम लोग पढ़ाई लिखाई वाले लोग हैं जो इमतहान दिया इस नियत सी दिया सौ में सौ नमबर आने चाहिए हम उत्तर प्रदेश में सौ लोगों की बात करेंगे हिंदुस्तान में सौ लोगों की बात करेंगे जहां राजनीती करेंगे वहां सौ लोगों की बात करेंगे कोई 85, 15 ने कोई S.C.B.S. ने सब को साथ लेके चलने की बात करेंगे जोड़ने की बात करेंगे और इनकी बात आप करेंगे मिनाकशी जी मुझे बूल लिए दिए तो Свامी परसाद नोर याणे कह शामा उन्होंने स्वैम का की ने हम सोलों की बात कर रहे है और मैं आपसे कहरा हूँ आज पूरी जब्विदाली से कहरा हूँ कि किसी भी कीमत पर देश में यह जो अजेंडा चला रहें इनको सिर्फ पांच चीज़ों पर बात करना आता है बारती जन्ता पार्टी वालों की दिक्कत यही है यह जब बात करेंगे यह हिंदू-मसल्मान पर बात करेंगे यह मंदर-मज्यद पर बात करेंगे यह सम्शान और कब्रिस्तान की बात करेंगे ये रमजान दिवाली की बात करेंगे और जब कुछ नहीं बचता तो ये पाकिस्तान और तालिबान की बात करते हैं इसके अलावा इनके पास करने के लिए कुछ ने इनसे पूछ ये दो करोर नौक्रियां कहां गई उसकी बात बताएं किसान के आये दुगनी क्यों नहीं उसका जवाब दें उत्तर प्रदेश में सतर लाख नौक्रियां जो देने वारे तो उसका जवाब दें उत्तर प्रदेश का एक गाउं बता दे जो गढ़्धा मुक्त हो गया हो उत्तर प्रदेश में एक जगे बता दे जिस पीज में क्राइम में कमी हो उत्तर प्रदेश का एक इंसेंस बता दे जहां पर किसी भी तरीके का एकनॉमिक डेवलप्मेंट का प्रोग्रेशन समाजवादी पार्टी के मुकाबले चाओ जवाब मैं से बांग रहे हैं पद नहीं देते हैं और भर भर के वोट हमारा ले लेते हैं किसने क्या कहा इसका जवाब वो देंगे और उन्होंने किसको कहा मैं समाजवादी पार्टी के लिए उन्होंने कहा दे जहाव research कि जन्ता मानियो साप क्या प्राइश को देने जा रहे हैं की बात करते हैं साड़े 4 लाख नोकरियां हमने दी 25 लाख लोगों को 25 लाखो लोगों को रोजगार दिया है M.S.E.bourg के माधध्यम से लाखों लोगों को रोजगार मिला इस्टार्टप योजना, स्टेंड़ योजना, हम चाहते हैं कि हमारे उत्तर प्रदेस का या देस का नौजमान केबल नोकरी करने वाला ना बने, नोकरी देने वाला भी बने, उसके पीछे भी काम सुरू हुआ है, आप सब ने देखा होगा कि जिस प्रकार से चाइना के तमा सारे प्रड़क्ट बन किये, एक तो सबसे बड़ा लाभ हमारे कन्नाज में हुआ है, पहले अगर बत्ती बनके आती थी बाहर से, लेकिन आज अगर बत्ती हमारे यहां बनने लगी है, तो इसको रोजगार मिला है, यहां के लोगों को रोजगार मिला है, एक मसीर लगा कर गर की महिला भी रोज 5-700 रुपए आसानी के साथ कमा रही है हजारों लोगों को रोजगार मिल गया है तो निश्य तुरूप से भारती जंता पार्टी ने बहुत बला रोजगार शेतर में काम किया पाठक साथ सपाई ये कहती है कि जितने हाईवे आपने बना लिए उसका भूमी अधिगरहन तो हमने किया था जितनी फैक्टरी आपने डर वाली एमस अपने लगवा लिए उसकी भूमी अधिगरहन काम तो समाजवादी पार्टी ने किया वो तो चलना था हम लोग देख रहे थे वाटसेप पे कि वो चन्दरमा पर सबसे पहले अखलेसजी पहुच गए थे तो सारे काम उन्हों ने किये हैं तो हम लोगों ने किय क्या है तो निस्ची तो जो किया जनता ने उसको जवाब दिया हम ने जो किया है जनता उसका जबाब दसमार्च को देने जा रही है और मैं आज on record बोलना हूँ यही लोग दस तारीक को EVM hack, EVM hack कर नारा लगाएंगे आप सब देखिएगा दो बाते पहली चीज़ इन्होंने कही मुझे हिरानी है कि इन्होंने यह बात कही जो कि सांसद है पार्लिमेंट में बैठते हैं पार्लिमेंट में discussion भी होता होगा debate भी आता होगा, data भी पहुंचता होगा और data पढ़ते भी होगे, मुझे विश्वास है मानी सुपरत पाठेक साब इन्होंने कहा कि चाइना से import हमने कम कर दिया पार्लिमेंट में जो रिपोर्ट प्रस्तुत हुई उसके हिसाब से चाइना से import हमने कम कर दिया अरे कैसी बात हो रही मिनाक्षे जी यह लोग पार्लिमेंट में बैठते हैं हिंदुस्तान का सबसे बड़ा सदन है वो क्या वान रिपोर्ट नहीं पढ़ते क्या देकते नहीं डीटा जो आता है मिनिस्ट्ठी जो डीटा प्रेजन करती है मिनिस्ट्र जो जवाब देते हैं उसका जवाब परिन धियान देते सिर्फ नफरत ही फैलाने में लगे रहेंगे पूरे हिंदुस्तान को सब लडाने का ही काम करेंगे सिर्फ हिंदु मसल्मानी करते रहेंगे सिर्फ भगवान के नाम पर ही वोट मांगते रहेंगे और लोग नारक क्या दिया हम उनको लाएंगे जो राम को लाएंगे अरे ये राम को लाएंगे प्रभु श्री राम भगवान विश्णू के अवतार थे हम सब उनकी वज़े से हैं भगवान राम को लाने वाला कोई नहीं है जितने हैं सब भगवान राम के लाए हुए हैं गलत फेहमी में हैं ठीक हो जाएगी इस बार आप राम को लाए हैं या राम जी आप को लाए हैं नारा तो इनंगा वही है बाकि अब जो जवाब देदे इसान से जह horrश़े निश्चित रूप से राम के आसिरवाद से ही हम लोग आए हैं इनके सपने में एकरशनाते हैं वो कहते हैं कि हमारा मंदिर मेरी जनम भूम पर बनाओ देखो भाजपा वालों ने अयोध्या में उनके जनम भूम पर मंदिर बना दिया है थे और हमेशा रहेंगे और निस्चित रूप से भगवान राम के आसिरवाद से यह भारती जनता पार्टी बनी है उनके ही आसिरवाद से भारती जनता पार्टी बली हुई है उनके आसिरवाद से आज भारती जनता पार्टी का इसकदर माहौल बना आज यह उत्तर प्रदेश में भारती जंता पार्टी की सरकार नहीं होती, समाजवादी पार्टी की सरकार होती मैं दावेट से इस बात को कह रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट से आदेश आने के बाद भी मंदिर नहीं बनने दिया जाता और यदि कहीं गलती से यह लोग आ गए तो यह मंदिर नहीं बनने देंगे क्योंकि इनके यही गली गली वाटसेप चलने हैं यह जा जा कर विशेष धर्म के लोगों को बता रहे हैं कि हमारी सरकार बन बाओ हम मंदिर रोक देंगे पाठक साब लेकिन अखली शाजव का तो ये ओन रिकॉर्ड बयान है कि हमारी सरकार आएगी तो मैं एक साल में मंदिर बना कर दिखा देगे और उससे अच्छा जैसा बना रहे है देखो हमने कहा ना ये इनके दिखाने के नात अलग है इनके खाने के नात अलग है प्रकार के लोग है तो आज तो हमने कहा ना आज तो मूल चरितर ही बदल गया है आज तो राजनीत में जो कल तक जो मुख्यमंतरी आवाज पर रोजा करा खुलवाते थे टोपी लगा कर मजारों पर जाते थे अभी हमने देखा कि वो मंदिर तो गए लेकिन एक मजार में उनका इंतजार होता रहा वह मजार में गए नहीं क्यों नहीं गए एक जर इनके अंदर घुस गया है यह पहले यह एक्चुली में क्या है कि यह जातियों के नाम पर राजनीत किया करते थे अब यह जाती के नाम पर राजनीत बंद हो गई अब चुकी उत्तर प्रदेश में अब इन्होंने ब्रामनों की बात शुरू की अब इन्होंने ब्रामनों की बात क्यों शुरू की ये ब्रामन के सम्मेलन के नाम पर ब्रामन सम्मेलन करने लगे ये ब्रामन के नाम पर तो सम्मेलन करने लगे इन्होंने कभी कोई भुर्जी स anál किया इन्होंने कोई संब्हार कर इसे संफ्पपशन हमारे पासoles ने किँगए जिनके अधिकार यह न Allah कि अ कि सुद्र देश नंबर कम कर दिये गए थे सफेदा लगाकर और उस समय को तत्कालीन मुख्यमंत्री की जाति के आदमी को उस नोकरी पर बैठाना था इसलिए उसके नंबर कम कर गए वो हत्या उसने आत्मत्या कर ली यह काफी मुद्दा रहा था उत्तर प्रदेश में नकल के केंद्र जो उत किरी आप डक्तर के लिए आएंगे यह सब इन्होंने किया है इन्होंने खिलबाल किया है और ब्रामण की बात करने वाले यह लोग जिसोंने नीरज मिस्रा की हत्या कराई थी वालो ब्रामण की बात करेंगे अब जवाब ले ले ब्रामणों की राजनीती आप करने लगे क् 12 प्रतिशत वोट भी आपको प्रिया है अब मैं फिर मुझे हैरानी की है मिनाख्षे जी यह सांसद है हिंदुस्तान के हिंदुस्तान के सांसद यह शिकायत कर रहे हैं कि समाजवादी पार्टी अलग-अलग जासियों के सम्मेलन नहीं कर रही है जो कि भाज-पाज कर रही है कमाल की सर्थ कमाल की बात है इनका भारती जनता पार्टी वालों का समाजवादी पार्टी के बारे में इतनी जानकारी है कैसे आई जो इनकी सोच है जो इनकी ट्रेनिंग है वही है हराद भी यह हमारे आपके सिस्टम में भी है कॉग्निटिव परसेप्शन के बाइस को आप साइकॉलजी की तेयोरी दुनिया लेवल पर ये कहती है कि भी प्रोजेक्ट आप उन्टु अदर्स हम दूसरे को भी वही तेयोरी अब हमें जो सपने में आ रहा है उससे इनको क्ष्वर मैंने इंसे कभी पूछा आपके सपने में कौन आया मैंने इंसे कभी पूछा आप क्या पहन के सोते हो मैंने इंसे कभी पूछा का सोते हो क्या खाते हो क्या पीते हो इनसे क्या मतलब मेरे सपने में क्या आ रहा है भाई मेरे सपने में प्रभु श्री राम आए श्री कृष्णा है प्रभु श्री परशु राम आए तीनों एक साथ मिलकर के आजाए साथ में महामाई भी आए विन्दिवासनी भी आए इन से क्या लेना देना इन्हें क्या अफरक पड़ता है आप कमाल की बात है और अच्छा ये पहली बार नहीं हो रहा देश की पार्लेमेंट में इनकी पार्टी के बहुत बड़े नेता ने पिछले प्रधान मंत्री के ट्वालेट के उस बाकी चीजों पर टिपिड की ती जो मैं आज नहीं दोराना चाहता पार्लेमें बड़ा क्रिटिसिजम हुआ था उसका आपने नहीं दिखायो या उसका दिखायो मुझे नहीं आदे इतना अच्छा जाती की बात हम समाजवादी लोग जातियों की सभा सम्मेलन नहीं कर रहे हैं इसकी शिकायत भाजवावाले कर रहे हैं कमाल हैं आप क्या चाहते हैं अच्छा और वो भी कब सुप्रीम कोर्ट का ओनरबल सुप्रीम कोर्ट का यह कर रहे हैं न इन्होंने बताया आज भी कर रहे हैं आज भी लखन उत्तर विधान सबा में रगुबर कृपा पे ब्रामणों का सम्मेलन भात्री जन्ता पार्टी ने बुला रखा है, आज की तारीख में मैं आपको बता रहा हूँ, अभी वीडियो भेज नहीं तो रिकॉर्डिंग हो जाएगी, सुप्रीम कोट ने देश के ओन रिकॉर्ड मना कर रखा है, कि कोई भी आदमी जातियों का सम्मेलन नहीं करेगा, और यह कह रहे हैं, यह नहीं कर रहे हैं, यह हमारा इल्जाम हो गया, हम सुप्रीम कोट का आदेश मानें तो गुनेगार, तमाले, वो कतल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होती, मैं चोटे सब्सक्राइब, नकल में इसी सरकार में, आज जो मुख्यूमिति इनीजी की सरकार में, गोंडा एक जिला है, उत्तर प्रदेश में शायद जानते होंगे, नाम सुना होगा इनोंने, इनके जहां इसे इसांस है, तो उससे ज़्यादा दूर नहीं है, उसी जिले में इसेसपी एक इनके विशेश व्यक्ति हैं, उसका नाम पूरा देश जानता है, ये भी कहेंगे, तो आप मैं भी बता दूँगा, बाकि ये बता देंगे, बाकि आप समझ भी गई होंगी, कि वो, हाँ, आपके मुस्कान बतारी है, आप समझ गए, उनके गेट पे डियेम औ इजुकेशन माफिया जो पनप रहा है, जो सरक्षन पा रहा है, उसका सबूत और उसके गवाही दे रहा है, आज इस चुनाव मंच पर आपने अभी शेक मिश्रा को भी सुना, आपने फुबलत पाठक को भी सुना, नकल की बात आपने गिनाई, इन्हों ने कहा कि आपके जमाने में रोजगार कैसे जात को देख कर दिया जाता था, अब इस पर चर्चा लंबी हो सकती है, अन्तहीन हो सकती है, लेकिन ये चुनाव मंच इसलिये तो है, यहां पर लगातार समाजवादी पार्टी से, भारते जनता पार्टी से, अन्या दलों से, नेता आते आप ज़रा आंकडों पर गौर करिएगा, नेताओं की बातों पर गौर करिएगा, क्योंकि यही आपको इशारा देने वाला है कि बटन कहां दबाना है, सोच समझ कर चुनियेगा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, भी पाचेक साब शार्च आपका, बहुत धन्यवाद बहुत कर अबड़ोई